पसीने की सिहाई से लिखे पन्ने कभी कोरे नहीं होते, जो करते हैं मेहनत उसके सपने कभी अधूरे नहीं होते। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त शुभम, Shubham Galwian यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्त, network marketing का शुरू जब से हुआ है तब से लेके अब तक एक सवाल हमेशा चलते आ रहा है कि अच्छे leader किसे कहते हैं या फिर अच्छे leader का क्या-क्या गुण होना चाहिए। तो दोस्त, आज के वीडियो में आपको बताऊंगा नॉर्मली एक अच्छे leader के अंदर क्या-क्या गुण होना चाहिए। तो दोस्त, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि हर एक पॉइंट आपको अच्छा से समझ आए और अपनी ज़िंदगी में आप लागू कर पाए। और दोस्त, अभी तक हमारे चैनल
तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जी।
एक अच्छे leader का पहला गुण होता है leadership quality. अगर कोई अच्छे leader अपने आप को मानता है या फिर आप मानते हैं उसको अच्छे leader, तो उसके अंदर में एक क्वालिटी आप देखिएगा होगा ही, वो है अच्छी leadership quality. और leadership quality क्या है दोस्तों, इसका बहुत पॉइंट है, बहुत उसके बारे में बताना पड़ेगा। हमारे चैनल पे ये वीडियो है कि leadership quality क्या क्या होना चाहिए, तो आप उस वीडियो को देख के आप समझ सकते हैं। मैं नॉर्मली आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तों, leadership quality कैसा होता है। तो leader उसे कहा जाता है जो अपने बारे में नहीं दूसरे के बारे में सोचता है, दूसरे के प्रमोशन के बारे में सोचता है, उसको leader कहा जाता है। जो अपना हाथ पकड़ के दूसरे को आगे लेके जाता है उसको leader कहा जाता है। जिसको देख के लोग उसकी तरह बनना चाहता है उसको leader कहा जाता है। जिसके पास एक पॉजिटिव ऑरा रहता है, जिसको देख के, जिसके सामने जाके लोग ऑटोमेटिक पॉजिटिव हो जाता है, उसी को leader कहता है। और ये गुण जिसके पास है उसी को एक अच्छे leader माना जाएगा दोस्त। तो leader, एक अच्छे leader का सबसे पहला गुण होना चाहिए कि दोस्त उसके पास leadership quality होना चाहिए। एक अच्छे leader का दूसरा क्वालिटी, उसके पास बड़े सपने होना चाहिए। दोस्त, जो अच्छे leader हो उसका सपना हमेशा बड़ा होना चाहिए। बड़ा सपना मतलब ये छोटा मोटा नहीं, बड़ा सपना, एक बिग ड्रीम। जैसे कि दोस्त, अगर हम लोग रतन टाटा को देखें या फिर बिल गेट्स को देखें, वो लोग भी एक शुरुआत से शुरू किया था, कुछ नहीं था बिल गेट्स के पास, एक किसान परिवार का बच्चा है, लेकिन उन्होंने सपना देखा था बड़ा कुछ करने का, दुनिया भर में बिजनेस करने का, पूरा वर्ल्ड में राज करने का सपना देखा था दोस्तों, वो वर्ल्ड में राज किया। तो दोस्त, इस तरह का सपना होना चाहिए। जो एक अच्छे leader होता है उसके पास इस तरह का बड़ा सपना होता है कि पूरा दुनिया में वो अपने नेटवर्क को फैलाएगा। और अगर ऐसा सपना देखेगा दोस्त तो दुनिया में नहीं तो अपने देश में तो फैल जाएगा, और ऐसे करते वो पूरा देश में अपना बिजनेस फैला देगा। तो ये दूसरा क्वालिटी होना चाहिए जो कि अच्छे leader हो। एक अच्छे leader का तीसरा क्वालिटी, अपने बिजनेस के बारे में सब कुछ जानकारी होना चाहिए।
दोस्त, एक अच्छे leader आप उसी को कहेंगे जिसके पास अपने बिजनेस का पूरा नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज बोले तो जिस कंपनी में वो काम कर रहा है उस कंपनी का पूरा बायोडाटा के बारे में जानकारी होना चाहिए, network marketing का फ्यूचर के बारे में जानकारी होना चाहिए, network marketing का जिस कंपनी में काम कर रहा है उस कंपनी का प्रोडक्ट का सारे प्रोडक्ट के बारे में जानकारी होना चाहिए, network marketing का ऑल क्लासेस के बारे में जानकारी होना चाहिए और network marketing का क्या क्या क्लास जरूरी है दोस्त, इसको लेके भी हमारे चैनल पे वीडियो बना हुआ है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जरूर जाके देखिएगा ताकि आपको पता चले। तो ये तीसरा पॉइंट था दोस्त कि एक leader के अंदर होना चाहिए। अब आते हैं दोस्तों चौथा पॉइंट। एक leader के अंदर में जो क्वालिटी होना चाहिए वो चौथा क्वालिटी है दोस्त, पॉजिटिव सोच होना चाहिए। दोस्त, इस दुनिया में सबसे पावरफुल जो चीज़ है जो लोगों को आगे बढ़ने में मजबूर करता है वो है दोस्तों पॉजिटिव सोच। और पॉजिटिव सोच अगर रहे दोस्त तो आप दुनिया का किसी भी जगह पे आप फतेह हासिल कर सकता है। लेकिन अगर आप पॉजिटिव सोच आपका नहीं है तो आप किसी भी जगह पे जाके आप मुंह की खा सकते हैं। तो दोस्त हमेशा पॉजिटिव सोच रखिए। अगर इसका थोड़ा सा एग्जाम्पल मैं आप लोग बता दूं तो हम लोग का भगवान श्री रामचंद्र से सीख सकते हैं कि जब सीता मैया का हरण हो गया, रावण लेके चला गया, तो उन्होंने एक पॉजिटिव सोच रखा कि यस, अगर वो जिंदा है और उनका थोड़ा सा भी सुराग मिल जाए तो अगर धरती के नीचे रहे तो भी उसको ढूंढ के लेके आऊँगा। ये जो पॉजिटिव सोच था, इस पॉजिटिव सोच के कारण उनको एक एक सुराग मिलते गया और वो रावण तक पहुँचे और रावण का वध करके माँ सीता को वापस लेके आया। तो दोस्त पॉजिटिव सोच होना चाहिए, पूरा जुनूनी पॉजिटिव सोच ये leader के अंदर में, जो अच्छे leader होगा उसके अंदर में जरूर होगा पॉजिटिव सोच। एक अच्छे leader का फिफ्थ पॉइंट है दोस्त कि वो जहाँ भी रहे या फिर जहाँ भी जाए उस जगह पे वो मोटिवेट माहौल बना देगा। तो दोस्त अगर जो अच्छे leader होगा वो किसी भी जगह पे खड़े हो जाए, उसको देख के लोग मोटिवेट हो जाएगा, उसको देख के लोगों के अंदर में जोश पैदा हो जाएगा, उसी को कहा जाता है दोस्त एक अच्छे leader. तो दोस्त मैं सिंपल और शॉर्ट तरीके से पांच पॉइंट बताया। ये पांच पॉइंट एक अच्छे leader के अंदर में होना ही चाहिए। अगर आप किसी को अच्छे leader मानते हैं तो दोस्त आप देख लीजिए उसके अंदर में ये पांच क्वालिटी जरूर रहेगा। तो दोस्त अगर आप अच्छे leader बनना चाहते हैं तो आपके अंदर में ये पांच क्वालिटी लागू करें दोस्त। और ऐसे बहुत क्वालिटी है जो कि आपको लागू करना पड़ेगा अगर आप एक बेस्ट leader, अच्छे leader बनना चाहते हैं। लोग आपको एग्जाम्पल दे, लोग बोले कि यस leader हो तो आपके जैसा, तो दोस्त ये पांच पॉइंट तो आपको लागू करना ही पड़ेगा अपने जीवन में। बाकी दोस्तों इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे आप बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए। जय हिंद, जय भारत।